जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर में ना आपको डीप न्यूरल नेटवर्क या आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क के थ्रू classificstion करनी बताई जाएगी और हर किस्म की classificstion, बाइनरी भी, मल्टी क्लास भी और मल्टी लेवल क्लास classificstion भी। स्टार्ट करते हैं टाइम ज़ाया किए बिना। ये आपके सामने एक नोटबुक आपको नजर आ रही होगी मेरी, तो हम, अ, फीड फॉरवर्ड न्यूरल नेटवर्क भी इसे बोलते हैं या फीड फॉरवर्ड न्यूरल नेटवर्क की बजाय आप आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क भी बोल सकते हैं। Up to you, whatever you want to call this. Binary classification क्या होती है? जब आपके पास यस या नो के अंदर कोई चीज आपने बतानी हो, ठीक है, जीरो या वन, यस या नो, इस तरीके से जब आपने चलना हो उस चीज को हम बोलते हैं बाइनरी classificstion. बाइनरी classificstion का तो आपको पता होगा होपफुली। अब हम क्या कर रहे हैं, सेम वही काम कर रहे हैं। हमने एट द एंड जो हमारे पास, अ, पूरे के पूरा डेटा है उसे इनकोड करने के बाद हम मिसिंग वैल्यूज वगैरह या बाकी चीजें जो हैं वो उनको निकाल सकते हैं, या हम खुद से बाइनरी क्लासीफायर भी बना सकते हैं by using a numerical data. और यहाँ पे जो न्यूमेरिकल डेटा है हम उसका बाइनरी क्लासीफायर बना रहे हैं। कैसे बनाना है मैं अभी आपको दिखाता हूँ। हमने जो हमारा एक लेबल है ना जिसका नाम है टोटल बिल, हम एक रेंज मुकर्रर कर देते हैं, अगर इससे ज्यादा बिल है तो वो हाई बिल है, इससे कम बिल है तो लो बिल है। तो हमारे पास दो क्लासेस आ जाएंगे, लो बिल या हाई बिल, मतलब जो खाना खाने गए हैं उनका बिल कम था या ज्यादा। तो हम किस तरीके से डिवाइड कर रहे हैं, हम मीडियन की लेफ्ट साइड को लो कह रहे हैं, राइट साइड को हाई कह रहे हैं। समझ आई बात की? मीडियन एक सेंटर पॉइंट होता है ना। अगर जीरो से बीस डॉलर बिल बन रहा है टोटल, तो इसका मीडियन फॉर एग्जांपल अगर दस है, दस से ऊपर वालों को हाई बिल कह दें, दस से नीचे वालों को लो बिल। तो हमने ये दो कैटेगरीज बना ली हैं बुलियन ऑपरेटर की। एक नया हमने टेबल बना लिया जिसका, एक नया डेटा सेट बना लिया जिसका नाम है हाई बिल, यानी कि एक नया कॉलम ऐड किया जिसके अंदर हमारे पास वैल्यूज आएंगी ट्रू और फॉल्स की। तो हम इसको मैं रन करता हूँ, तो होपफुली ये हमारे पास जो है प्रॉपर वे में इस तरीके से डेटा सेट आ जाएगा। तो अगर मैं इसको दोबारा से टिप वन, अ, टिप्स का डेटा जो है इसको हेड करते हैं, तो इस तरीके से हाई बिल की वैल्यू आपके पास आ गई। जीरो है तो हाई बिल नहीं है, वन है तो वो हाई बिल है। ठीक है, यहां तक क्लियर होगी बात जी। अब अगर आप इसी चीज को नहीं करना चाहते, आप किसी और चीज के थ्रू इसको, अ, आगे लेके चलना चाह रहे हैं, मतलब आप चाहते हैं कि बाकायदा मैं मेल या फीमेल को यहाँ पे प्रेडिक्ट करूं बजाय इसके कि मैं अपना क्लासीफायर, अपना एल्गोरिथम बनाऊं, तो आप न्यूमेरिक से भी बाइनरी classificstion की तरफ जा सकते हैं और खुद से करने के बजाय आप ऑलरेडी जो मेड आपके कैटेगोरिकल वेरिएबल है उनकी बेस पे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे डिस्क्राइब किया हमने, सिर्फ हेड किया, this is really simple elements जो सिर्फ डेटा को व्यू करने के लिए हैं कि आप किस चीज को यहाँ पे देखना चाहते हैं। एंड then You can start with importing algorithm, सब कुछ सेम है, मैं यहाँ पे दोबारा से रिपीट नहीं करता। हमने यहाँ पे एक बाइनरी क्लासीफायर बनाया, यानी कि एक हमने नया वेरिएबल ऐड किया और उसको हम प्रेडिक्ट करने जा रहे हैं कि किसी ने बिल हाई दिया है कि लो दिया है। और सेम वही चीजें सारी, सिर्फ वाई के अंदर वो वाला पैरामीटर आ जाना है जिसको हमने प्रेडिक्ट करना है, दैट शुड बी बाइनरी, उसमें डेटा बाइनरी होना चाहिए उस एक पैरामीटर के अंदर, क्योंकि हम बाइनरी classificstion करने वाले हैं। अब जो चीज की चेंज आनी है ना, वो सिर्फ ये है कि यहाँ पे एक न्यूरॉन होना है और एक्टिवेशन फंक्शन सिग्मॉइड है, दैट्स इट, बाकी सारी चीजें सेम है। सिग्मॉइड क्यों है आपको भी पता है, वो बाइनरी क्लासीफायर है, एक्टिवेशन फंक्शन है जो वैल्यूज की बेस पे एक चीज को यस या नो में कन्वर्ट करता है। और क्यों एक हमारे पास न्यूरॉन है, दो क्यों नहीं है? बाय द वे एक ही न्यूरॉन में या यस आएगा या नो आएगा, ये नहीं होगा कि दो हों, एक कहे यस दूसरा कहे नो, फिर तो लड़ाई पड़ जानी है ना, रोला पै जाएगा फिर। तो वो रोले से बचने के लिए हम इस तरीके से एक न्यूरल नेटवर्क को रखते हैं, ठीक है। And then everything is same. आप यहाँ पे क्रॉस बाइनरी एंट्रोपी या बाइनरी क्रॉस एंट्रोपी रख सकते हैं। एडम ऑप्टिमाइजर है, मैट्रिक्स, आपके मैट्रिक्स चेंज हो जाएंगे जो मैंने पहले भी आपको बताया था, समझ आई बात की। अब आप मैट्रिक्स के अंदर, पिछली दफा हमने लॉस को किया था ना, लॉस में मीन स्क्वायर्ड एरर था, दूसरे एरर से अगर मैं आपको दोबारा से दिखाऊं रिग्रेशन प्रॉब्लम को, तो यहाँ पे हमने, मैं आपको दोबारा से दिखाता हूँ, हमने यहाँ पे कंपाइल करते वक्त लॉस फंक्शन लिखा था। अब हम लिखेंगे मैट्रिक्स, कौन सी मैट्रिक्स को आपने चलाना है, तो आप यहाँ पे एक्यूरेसी को लेके चलेंगे, ठीक है। लॉस का मतलब ये होता है कि एक जनरलाइज मॉडल से कितना फर्क है। याद करें मीन, अ, सिंपल लीनियर रिग्रेशन में जो चीजें मैंने आपसे पूछी थी आपको याद होंगी, ठीक है। मतलब हमने एक लाइन बनाई थी और मैंने कहा था ये पॉइंट सारे खुश नहीं रहते इस लाइन से, तो जितने ना खुश रहे वो हमारे नुकसान में है, वो रिश्तेदार जो हमसे नाराज होते हैं वो हमारे नुकसान में होते हैं ना, उन्होंने जितना मर्जी खिलाए पिलाए जो एंड ते जाके उन्होंने कुछ भी नहीं थानू सिला देना होता। सो आप लॉस फंक्शन को वैसे गिन लें, जिन रिश्तेदारों से, जिन रिलेटिव से, जिन दोस्तों से आपकी दूरी है वो आपके हक में कभी-कभी खराब भी हो जाते हैं, मतलब बेहतर नहीं होते। तो लॉस फंक्शन ऐसे मेजर भी किया जाता है कि आपसे कुछ खुश हैं या नहीं लोग खुश। तो ये एक्यूरेसी का पैरामीटर यहाँ पे रखा गया, model dot fit and then everything is same. 10 epochs हैं, 32 आपके वहां पे चल रहे हैं। मेरे सिस्टम की कुछ इस तरीके से चीजें हैं जनाब आपके सामने। Apple one M one Max Pro है मेरे पास और थर्टी टू जी बी रैम है इसकी, तो इस वजह से ये बार बार आ रहा है। अगर आपके नहीं आता तो डजेंट मैटर। मेटल डिवाइस क्यों आ रहा है? क्योंकि मेरा जो एम वन का जी पी यू है वो मेटल डिवाइस की तरह का होता है। So that is why I am showing you this one. अच्छा, अब एक्यूरेसी को एट द एंड मैंने परसेंटेज में, परसेंटेज में यहाँ पे कन्वर्ट कर लिया और इसको रन करने के बाद जो हमारे पास एक्यूरेसी है ये 67.35 है। And then you can also predict the variable के कौन सा है। अगर मैं इसको यहीं पे दोबारा से रन करूं इस पूरे मॉडल को, ये मैंने दोबारा से रन किया, आप देखेंगे नीचे ये रन हो चुका है, ये दोबारा से रन हुआ है। अब मैं क्या करता हूँ, यहीं पे मॉडल डॉट प्रेडिक्ट करता हूँ।
और एक्स टेस्ट के पूरे के पूरे को भी प्रिडिक्ट कर सकते हैं, या मैं लास्ट वाली पांच वैल्यूज को भी कर सकता हूँ। ये मेरे पास उसकी वैल्यू आ गई। अब ये जो मेरे पास वैल्यूज फाइनल आ रही हैं, ये मुझे एक वैल्यू बता रहा है, एग्जैक्ट वैल्यू कि इसकी वैल्यू क्या होगी, ठीक है। लेकिन हमें एक्टिवेशन फंक्शन चाहिए होगा which will classify that into something different. Like sigmoid कब करेगा, ये कहेगा जी वन है, फोर पॉइंट एट को जीरो कर देगा, इसको भी वन कर देगा, इसको ये वन कर देगा और इसको भी वन कर देगा। So you can have an idea कि किसने ज्यादा बिल पे किया, किसने कम किया। But usually when you are developing an app you can call this function at the end. Okay, एक से ज्यादा मैट्रिक्स आप रख सकते हैं, ऑब्वियसली रख सकते हैं। You need to add different list with comma separation values, तो मैट्रिक्स आप ज्यादा भी रख सकते हैं, डजेंट मैटर। तो यहाँ पे लॉस एंड एक्यूरेसी हमारे पास दोनों आ रहे हैं। एंड देन हम, ये थी बाइनरी classificstion, हम मल्टी क्लास, multiclass classification कैसे करेंगे? आसान, बहुत आसान। कैसे मैं अभी आपको दिखाता हूँ। अब आपने जो काम करना है, आप सॉफ्ट मैक्स फंक्शन यूज करेंगे at the end. Activation function softmax का क्या मकसद होता है? मल्टी क्लास को देखता है। मिसाल के तौर पे एक्टिवेशन फंक्शन में मैंने कैट, डॉग की तस्वीरों के साथ आपको दिखाया था, अगर आपने वो लेक्चर सुने तो आपको याद होगा, और हमने सॉफ्ट मैक्स फंक्शन को बड़ी डिटेल में वहां पे देखा था। लेट मी फाइंड आउट अगर मेरे पास वो तस्वीर पड़ी भी हो, सो आई कैन शो यू ये कैसे काम करता है। यस, आई फाउंड इट। ये वाली स्लाइड अगर आपने लेक्चर सुना होगा तो आपको याद होगी, अगर नहीं सुना तो शायद फिर ना याद हो। ये वाली, this one, look, softmax activation function क्या करता है कि सारी hidden layers, sorry input layer, फिर हिडन लेयर आ गई, फिर आउटपुट आपकी आ गई, फिर सॉफ्ट मैक्स फंक्शन जो इसके अंदर लगा होता है वो प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करके देता है हर एक वैल्यू की। अगर हमारे पास चार, चार ऑर्गेनिज्म है, सॉरी एनिमल्स हैं, cat, dog, tiger and none, तो ये क्या करेगा, तस्वीर को देखते हुए क्लासीफाई करने की कोशिश करेगा कि इसके इतने परसेंट चांसेस है कैट होने के, इतने परसेंट चांसेस है डॉग होने के प्रोबेबिलिटी की बेस पे, और इतने परसेंट चांसेस हैं टाइगर होने के, इतने परसेंट चांसेस है कुछ भी ना होने के। तो जब आप प्रोबेबिलिटी देखते हैं तो जिसकी सबसे हाई प्रोबेबिलिटी होती है वो हमारी वैल्यू फाइनल होती है। तो यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि by observing the probability distribution we can say कि ये एक डॉग है। ये हमने खुद नहीं करना होता बाय द वे, ये एल्गोरिथम ने करना होता है और सॉफ्ट मैक्स एक्टिवेशन फंक्शन ने खुद करना होता है। तो आपको बताने का मकसद ये है कि ये चीजें ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होती हैं, बट यू शुड नो कि सॉफ्ट मैक्स क्यों यूज किया गया। ठीक है जी, सॉफ्ट मैक्स इसलिए यूज किया गया क्योंकि हमारे पास डे प्रिडिक्ट कर रहे हैं और डे तीन या चार किस्म के हैं, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. चार है ना डेज। अब बाइनरी classificstion तो नहीं रही, चार में से एक प्रिडिक्ट करना है, that is why this is called multi class classification. समझ आ गई बात की multiclass classification क्या है? ये जो कैमरे बंद करके बैठे हैं ना, गलत बात है ये।
अच्छा, multiclass classification के बाद हमारे पास एक और किस्म की classificstion होती है जिसको हम कहते हैं मल्टी लेबल classificstion. उसके बारे में हम बात करेंगे, but for now we will see. हमारे पास ये multiclass classification जो हमने की है इसके अंदर हमने सॉफ्टमैक्स यूज किया एक्टिवेशन फंक्शन। एंड देन आप क्या कर सकते हैं इसके अलावा, एक तो मेरा माउस काम खराब कर रहा है, आप इसी के वैलिडेशन और टेस्ट की लॉस को और एक्यूरेसी को चेक कर सकते हैं, ठीक है, और उनको ड्रॉ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे ये ड्रॉ किया है और यहाँ पे आपको पता चल रहा है कि पहले लॉस ज्यादा था, आहिस्ता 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 कम हुआ और ये जो ट्रेनिंग लॉस है ये कम होता गया, लेकिन वैलिडेशन लॉस एक पॉइंट पे आके एक्स्ट्रा हो गया, ज्यादा हो गया। That means we have to tweak our algorithm, ठीक है। सो यूजुअली ऐसा भी होता है। एंड देन अगर आप दोबारा देखें, सो यहाँ पे आप दोबारा से ऑप्टिमाइज करके उसको करेंगे तो इस तरीके से आपकी कुछ फिगर्स आना स्टार्ट हो जाएंगे। ये जो मैं फिगर्स आपको दिखा रहा हूँ, इनका मकसद क्या है? इनका मकसद है आपको बताना कि आपका मॉडल बेस्ट फिट हुआ है, अंडर फिट है, ओवर फिट है, या आपके मॉडल की कुछ खराबियां आपके सामने हैं। और उसके लिए मैंने अगला लेक्चर आपको अभी दिखाता हूं जिसके अंदर हम देखते हैं कि कैसे आप मॉडल की फिटनेस चेक कर सकते हैं।